गोंदिया नगर परिषद क्षेत्र अंतर्गत छोटा गोंदिया गोविंदपुर के लोगों को पीने के लिए शुद्ध मिनरल वाटर मिल सके, इस उद्देश्य से विधायक परिणय फूके के फंड से गोविंदपुर स्कूल के प्रांगण में 25 लाख रुपए की लागत से आरओ प्लांट की टंकी लगाई गई।
जो कि एक वर्ष पूर्व ही बनकर के पूर्ण रूप से तैयार है, लेकिन वर्तमान समय में इस 25 लाख रुपए की लागत से बनी टंकी से प्रभाग वासियों को 25 बूंद पानी भी आज तक पीने के लिए उपलब्ध नहीं हो पाया है। विशेष बात यह है कि आमदार परिणय फूके के कोटे से बनाई गई यह शुद्ध जल की टंकी, जिससे कि लोगों को मिनरल वाटर मिलने वाला था, जिसके बारे में बताया जाता था कि बोतल में मिलने वाला बड़ी बड़ी नामी गिरामी कंपनी से मिलने वाले पानी से भी यह उच्च क्वालिटी का पानी होगा, जिसका बांधकाम का जिम्मा सार्वजनिक बांधकाम विभाग को सौंपा गया। लेकिन सार्वजनिक बांधकाम की लापरवाही के चलते है और गोंदिया नगर परिषद की उदासीनता के कारण इस 25 लाख की टंकी से प्रभाग वासियों को पीने का पानी उपलब्ध नहीं हो पाया है। विशेष बात यह है कि गोंदिया शहर में करीब इस तरह की आठ टंकी बनाई गई हैं, जो कि लगभग दो करोड़ रुपए की लागत से बनी है, जो आमदार परिणय फूके के कोटे से बनी होने के बावजूद भी सफेद हाथी प्रतीत हो रही है। एक वर्ष बीत जाने के बाद भी गोंदिया नगर परिषद के जल प्रदाय विभाग में आज तक इस टंकी के बारे में किसी भी प्रकार की जानकारी उपलब्ध नहीं है। सार्वजनिक बांधकाम विभाग द्वारा टंकी बनाए जाने के पश्चात नगर परिषद को उसे सौंप दिए जाने की बात ठेकेदार द्वारा बताई गई है, जिसके बाद नगर परिषद के द्वारा नगर परिषद क्षेत्र में बनाई जाने वाली टंकी योग के बनने के पश्चात एनओसी भी उन्हें दी जा चुकी है, जिसके बाद सार्वजनिक बांधकाम विभाग द्वारा संबंधित ठेकेदार को टंकियों के बांधकाम पूर्ण होने के कारण उनके बिल का पूर्ण भुगतान भी किया जा चुका है। लेकिन गोंदिया नगर परिषद के जल प्रदाय विभाग में दो करोड़ रुपए की लागत से बनी आठ टंकियों के बारे में किसी भी प्रकार की फाइल उपलब्ध नहीं है, जिस कारण वह किसी भी प्रकार का जवाब देने में अपने आप को असमर्थ महसूस कर रहे हैं। एक साल बीत जाने के पश्चात भी प्रभाग वासियों को आज तक 25 बूंद पानी भी 25 लाख की टंकी से नहीं मिल पाया है, जिसको देखते हुए छोटा गोंदिया गोविंदपुर प्रभाग के निवासियों ने महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के जिला उपाध्यक्ष मुकेश कुमार मिश्रा के माध्यम से हस्ताक्षर किया हुआ लिखित निवेदन नगर परिषद के मुख्य अधिकारी करण कुमार चौहान को सौंपा। प्रभागवासियों द्वारा हस्ताक्षर कर मुख्य अधिकारी के नाम दिव्य निवेदन सौंपते हुए उनसे जिला उपाध्यक्ष मुकेश मिश्रा ने कहा कि आमदा फंड से बनी हुई टंकी जो कि जनता के लिए बनाई गई थी, उसे करीब एक वर्ष से ज्यादा की कालावधि हो जाने के पश्चात भी जो अब तक शुरू नहीं की गई है, उसे जल्द से जल्द नगर परिषद के मुख्य अधिकारी के द्वारा लोगों के लिए पीने के पानी की व्यवस्था जल्द से जल्द हो सके, इसलिए उसे शुरू की जाए। जिसके पश्चात मुख्य अधिकारी करण कुमार चौहान द्वारा जल्द से जल्द गोंदिया शहर की जनता को विधायक परिणय फूके के कोटे से बनी हुई इन टंकियों द्वारा शुद्ध पीने का पानी उपलब्ध कराने की बात कही है, जिसके लिए तुरंत ही मनसे जिला उपाध्यक्ष मुकेश कुमार मिश्रा व छोटा कोंदिया गोविंदपुर के प्रभागवासियों के आवेदन पर जल विभाग के अभियंता खाबडे को बुलाकर इन टंकियों की छानबीन कर जल्द से जल्द इन्हें शुरू करने का लिखित आदेश दिया है। गोंदिया से INBCN news के लिए अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।